नमस्ते, मैं आज आपको दो भाइयों की कहानी बोलने वाली हूँ। आशा करती हूँ कि आप सब लोगों को सुन के अच्छा लगे। तो फिर एक गांव में दो भाई रहता था। एक भाई का नाम था राम, दूसरे भाई का नाम था बिट्टू। राम भी अच्छा था, बिट्टू भी अच्छा था। राम ने एक दिन छोटे में सोचा कि राम बड़ा होके कुछ ना कुछ बड़ा बनेगा, लेकिन बिट्टू ने सोचा कि वो बड़ा होके एक बड़ा होटल या फिर जैसे कोई दुकान खोलेगा। लेकिन दोनों के माता पिता गरीब थे, इसलिए उन्हें बोला कि अभी तुम लोगों को हम स्कूल पे नाम कैसे लिखवाएं, हमारे पास तो पैसे ही नहीं है। उनके माता पिता बहुत दुखी हो गए। उनके पापा जब काम जाते थे, काम से लौटने के बाद उनके पास यही कुछ ही पैसे आए थे। उनसे सरकारी स्कूल में उनका नाम लिखा दिया गया और वो लोग वहीं से सरकारी स्कूल में पढ़ पढ़ के बहुत बड़े हो गए। और फिर उन लोगों को दूसरे स्कूल पे नाम लिखवा दिया गया और दूसरे स्कूल पे उनने मन लगा के पढ़ाई की कि ताकि वो आगे जाके कुछ कर सके। इतने मन लगा के पढ़ाई करने के बावजूद भी उनके माता पिता ने उन्हें कोई भी काम करने को नहीं दिया। लेकिन उन लोगों ने जिद करके बोला कि क्यों आप लोग मुझे कुछ भी करने के लिए नहीं देते हैं। राम ने भी बोला कि आप हमें आगे जाके कुछ करने क्यों नहीं देते। बिट्टू ने भी बोला, लेकिन उनके माता पिता ने उनकी कुछ भी बातें नहीं सुनी और उन्हें वैसे ही रख दिया। उन लोगों ने इतनी पढ़ाई करके और मेहनत के बावजूद भी उनके माता पिता ने उन्हें कुछ भी करने को नहीं दिया। मगर वो लोग फिर भी अपने माता पिता से नाराज़ नहीं थे, क्योंकि वो लोग अपने माता पिता को बहुत पसंद करते थे और इतना पढ़ाई करने के बावजूद भी उन्हें अपने माता पिता का, अगर उनका माता पिता उन्हें कुछ भी करने को देते तो वो लोग खुश थे। लेकिन अभी तो क्या। और कुछ दिन वैसे ही चला। एक दिन उनके पापा काम जाते समय उसे एक बरगद का पेड़ दिखाई दिया। उस बरगद के पेड़ के पास जाके थोड़ा बैठ के आराम कर लेता। आराम करने के बाद उसका पापा सोचता कि क्यों ना मैं अपने दोनों बेटे को ही कुछ करने के लिए दे ही दूँ। फिर उनके पापा काम जाके कुछ पैसे घर लाते हैं और उन्हें आगे जाके कुछ करने के लिए दे देते हैं। लेकिन उनकी मम्मी बोलती है कि ये लोग करेंगे क्या, इन्हें तो कोई भी कुछ भी नहीं कराएगा, क्योंकि हम लोग कितने गरीब घर के जो है। पापा बोलते कि ये लोग कुछ ना कुछ करके आएंगे। उन्हें दिल्ली मुंबई जाने के लिए उनके पापा जितना काम किए हुए पैसे हैं उन्हें दे देते हैं। वो लोग दिल्ली मुंबई सुम्बई जाते हैं, लेकिन किसी ने भी काम नहीं दिया। फिर इतने शहर में ढूंढा, लेकिन किसी ने भी काम नहीं दिया। कुछ देर के बाद एक लड़के ने बोला कि तुम लोग मेरे यहाँ काम कर सकते हो, चलो आ जाओ। फिर वो दोनों खुश होके उसके वहाँ काम करने के लिए चले गए। वह अच्छे अच्छे कपड़े बेच के, अच्छे अच्छे चप्पल बेच के उन लोगों ने ढेर पैसा कमाए और आगे जाके उन लोगों ने इतना ही बड़ा दुकान खोल लिया कि उन्हें तो कुछ भी कमी नहीं था। उनने अपने माता पिता को भी उस घर में बुला लिया और वो लोग खुशी खुशी से अपनी ज़िंदगी जीने लगे। इसलिए बोलते हैं कि जब लोग पढ़ाई करते हैं तो उन्हें अच्छा खासा नौकरी भी मिलते, और जो पढ़ाई नहीं करता उसे आगे जाके कुछ भी करने के लिए कुछ भी उसके पास नहीं रहता है। इसलिए आप लोग भी मन लगा के पढ़ाई कीजिएगा।